नवसकार दोस्तों, मैं कुमार विश्वास, आप जानते हैं कि एक बड़ी चुनोती में देश इस समय है और शहरों की तरफ से अब कोरोना गावों की तरफ चल रहा है तो इसके लिए हमने आसपास के गावों के प्रधानों से और प्रभावशाली लोगों से बाचीत की और उसे कहा कि वे किसी सरकारी बिल्डिंग में या किसी एक सारवजनिक जिखेंपर एक कोविट केर सेंटर बनाएं जहां वो गांभ कर जैसे पहले बरातों में मागी जाती थी ऐसे कुछ खाटें ले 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 कुछ बिस्तर ले ले कुछ खाना ले और जो भी मरी जाता है उसे आईसोलेशन में रखें और यह योजना गावों में बहुत सफाल हो रही है तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि गाओं बचेंगे तो देश बचेंगे, आप भी अपने यहाँ इसी तरह प्रेयोग करिए। अब आप पुछेंगे कि कोविड केर सेंटर में होता क्या है। चलिए आपको कोविड केर सेंटर दिखाते हैं। कोविड केर सेंटर में हमारी होड से बहुत अधिक मदद नहीं पुछाई जाती है। अब आपने के थर्मामीटर और वह होता है कि करें क्या खुद को सुरक्षित कैसे रखें। तो इसका एक अनुदेश पत्र जिसमें सारे निर्देश एम्स के द्वारा दिये गए रखे हुए हैं। साथ में एक दवायु का किट जिसमें मास्क है जिसमें सैनिटाइजर है जिसमें थर्मामीटर है जिसमें ऑक्सीमीटर है और जिसमें एमस ल्वरा प्रस्तावित pre-scribed medication है। यह हम उसके विड़ के राकते हैं। इसके साथ ही हमने इन कोविट केर सेंटर्स को जोड़ा है वोलिंटरिली हमारे साथ जोड़े हुए देश के डॉक्टर्स के साथ एक गाउं पर तीन डॉक्टर है ताकि आठ आठ गंटे वे डूटी कर सकें लेकिन वो वहाँ पहुंसते नहीं है चुकि वो सुदूर है देश भर में है वो फोन पर उपलब है यानि कि वो वोट्सक वीडियो पर वता सकते हैं कि ये वाली दवा लेनी है ये वाली दवा नहीं लेनी है ये केवल प्राथमिक उप्चार केंदर है सगन उप्चार केंदर ही है बगवान ना करें किसी ग्रामिन की तबद पिगड़े तो उसे तो अस्पताल जाना ही पड़ेगा लेकिन हम शुरुआत में जिन में भी लक्षण दिखाई दे रहे हैं उनको कोविड केर किट देकर एक बहुत बड़ी संख्या को बचा सकते है आप सबसे भी अनुवद है कि आप सब भी इसी प्रकार के कोविड केर किट बन वाए मेरे आफिस से बात करें, मुझे वाटसप करें, मुझे मेल करें, मुझे ट्विटर पर फेस्बुक पैसिज पर भेजें और हम आपकी मदद करेंगे बहुत ही सिंपल है 400-500 रुपे में, 600 रुपे में कोविड केर किट बढ़ जा दिए सोच कर देखिए, कि अगर आप रस्टुरेंट जाते खुला हुआ होता, तो 6-7 जार का खाना हाँ खारा दे तो अगर 10 कोविड केर किट आपने बनवाई और 10 मरीजों को दीं और उनमें से 9 मरीज भी अस्पताल जाने से बच गए तो आपने कितना पुर्णे का काम किया तो ये जो कोविड केर सेंटर हैं हमारे, इने रेसिप्रिकेट करिए इनको अपने अपने गाउं में, जो भी गाउं के लोग सुने और इस वीडियो को जगे जगे के पहुचाईए बहुत सरल है, विस्तर बिछाईए, बात्रूम अलग करिए, सनिटाइजर्शन करिएगा ये कोविड केर किट बना के वार रख दीजिएगा घरम पानी की विवस्था करिए और कोशिश करिए कि ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर्स लग सके लग सके, तो आजपास के किसी हस्पताल से बात करकर रखे हमने यहाँ, जहां भी कोविड केर सेंटर बनाए हैं वहां सरकार से प्राटना किया है, यहां के बिजली भाग से प्राटना किया कि कम से कम इन जगों को स्वास्त केंदर मान कर अगले कुछ महीनों तक इनकी लाइट्स जो है वो निर्बाद की जाए मैं कोई सरकार नहीं हूँ नेता मंत्री विधायक सांसा दफसर नहीं हूँ एक सामान नहीं कभी हूँ आपका बनाया हुआ हूँ इसलिए मैंने खुद से कोशिश की है खुद से मैंने यह प्रयास किया है अपने साथियों के साथ मिलकर, अपने आफिस के लोग के साथ मिलकर अपने चाहने वालों के साथ मिलकर किसीने परा सीटा बोल भेजी है किसीने मास्क भेजे हैं, किसीने सनिटाइजर भेजे हैं आपसे और आप इस बात को बानते भी हैं कि तूसरे को मार कर खाईये विक्रती है आप अपना खाए मैं अपना खाऊं यह टखरती है लेकिन मैं आपकी जित्ता करके खाऊं यह सांस्कुति अगर आप जरा से भी स्वांस्कृतिंग हैं जरा से भी कल्चुर्ड हैं आपको लगता है कि आप पड़े लिखे हैं तो प्लीज गाउं को बचाएंगे गाउं बचेंगे तो देश बचेंगा इस बात को बार-बार दोराने से कोई फायदा नहीं कि विवस्थाओं ने हमें धोका दिया है वे चूक गई हैं किसी भी प्रकार की पॉलिटिकल पार्टी है किसी भी नेता के प्रिय या उसके बहुत यदिक अनुयाई होने के बाद भी आप ये बात स्विकार कीजिए कि देश इस समय स्वयम सेवा के भरोसे कड़ा हुआ है और आप सबको उसके लिए स्वयम सेवा के प्रतिस्वेम से वक्त बनना पड़ेगा एक दूसरे की साहता करिए यही हिंदुस्तान है यही भारत है